पता है आज मुझे सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट में खाना बनाना है तो यहाँ पर मैंने पनीर को फ्राई करना शुरू कर दिया थोड़े से ही पनीर थे तो मैंने इनी को तवे पर फ्राई करना शुरू कर दिया आज मुझे मुझे देखने जाना है तो मैं लेट नहीं होना चाह मैं भी पूरे तरीके से रेडी हूं कि बस खाना खाऊंगी और यहां से निकल जाऊंगी लेकिन तभी मेरी हेलपर आ गई तो मैंने उसको बोला कि बहन तु एना मुझे फटाफट से प्यास कट करके दे क्योंकि मैं लेट नहीं होना चाहती अगर लेट होगी तो फिर मोवी गोद में उठा लो फिर क्या यार मैं बन गई सूपर ममा जहां एक तरफ मैंने हाथ में निविशा को उठाया और दूसरी तरफ खाना बनाना शुरू कर दिया और निविशा बड़े ही ध्यान से देख रही थी तो यहां पर मेरी हेलपर ने भी मेरी काफी जादा हेल्प कर इतनी में निविशा फिर से आ गई और काजल के पास आ गई कि मुझे गोद में उठाओ मैंने काजल को बोला कि तू चली जा यहां पर मैं फटा फट से खाना बना लेते हो तब तक तुम निविशा को संभालो तो यहां पनीर भी अच्छे से भून चुके हैं और जो ड्रा अगर आप भी ऐसा करते हो तो फटा फट से मुझे कमेंट करके जरूर बताना और यहां पर आप देख सकते हैं कि ड्राइफ फ्रूट्स और जो पनीर है वो अच्छे से भून चुके हैं और मैंने इन सब को निकाल दिया है अब बारी आती है थोड़ा सा तड़का लगाने तड़के के नाम पर मैंने यहां पर थोड़े से लोंग ली हैं दाल चीनी ली है और तेजपता भी ले लिया है और इसी के साथ में मैंने यहां पर प्यास भी डाल दी है और प्यास को थोड़ा सा बुनना शुरू कर दिया है माटर मैंने पहले ही छील कर रखे हुए थे और इसको मैंने कटोरी में डाला नाप के हिसाब से और फिर मैंने इनको अच्छे से दोकर इसी पैन पर डाल दिया है अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने पैन क्यों लिया है कड़ाई क्यों नहीं ली तो यार कड़ाई थोड़ी सी गंदी थी फिर मैंने सोच है कि यार अगर इसको दूने लग जाओंगी तो काफी जादा टाइम लग जाएगा यहां पर मैंने थोड़े से कॉंस भी डाल दिये ह और कड़ाई के लिए जादा पानी भी चाहिए था पानी अभी घर पे आ नहीं रहा था तो मैंने इसी तवे का इस्तमाल कर लिया इंस्टंट 20 मिनट में और क्या क्या कर लेती यहां पर इन सारी चीजों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और यह दीरे-दीरे करके भुनन शुरू हो गए हैं यह भुन रहे हैं तब तक मैं सोच रही हूं कि एक काम और कर लिया जाए क्योंकि मैंने यहां पर रहना चावल को पहले से ही बिगो कर रख लिया था और अब मैं ले आती हूं फटा फट से कूकर क्योंकि एक तरफ यह बुनेंगी दूसरी तरफ मुझे भी तो रखना है कूकर में मैंने पानी थोड़ा सा पहले ही डाल दिया था और इसकी साइड भी पलट दी है और अब यह पानी वाला जो है चावल वो मैंने इसमें डाल दी है और थोड़ा सा उपर से पानी भी एक्क्ष्ट्रा डाली दिया है कि यह बॉयल होगा तब तक हम बहुत ही जल्दी करना है जैसे अब एक मिनट में ही सारे काम खतम करने हैं यहां पर मैंने जो जो मेरे पास मसाले थे जैसे की लाल मिर्ची नमक और गरम मसाला ये सारे मसाले मेरे पास में पढ़े थे तो मैंने इनको भी डालना शुरू कर दिया इसी के साथ में मैंने सोचे की अब ड्राइफ फूर्ट को भी क्या करूं काम तो मेरा और बड़ी ही गया है फिर मैंने सोचे कि कोई बात नहीं इस सूट को भी चेंज कर लिया जाएगा लेकिन तभी यहां मैंने देखा कि किस तरीके से काली मिर्च भी खत्म हो गई है और मैं जोर जोर से इसको जार रही हूं कि शायद थोड़ी सी काली मि किया इसी के साथ में यह जो मैंने मटर प्याज और कौन्स भूने थे वो मैं इस चावल में डाल रही हूं और इसका जो स्वाद है वो दो गुना ती गुना होई जाएगा तो यहां पर सारी चीजे मैंने डाल दिया है अब सोच रही हूं कि इसी में मैं यहां पर प्रूट्स को भी डाल दिया है और अब मैं इन सब को अच्छे से मिक्स करने वाली हूँ और इसके बाद मैं कुकर की जो है वो सीटी लगा कर बंद कर दूंगी और हमारे जो पुलाव या ड्राइफ रूट्स पुलाव बिर्यानी कह सकते हैं इस तरीके से और ये काफी जाद इन्स्टेट बंकर तैयार हो जाते हैं यहां पर मैंने सीटी लगा दी है यहां पर मैं लगबग 3-4 सीटी लगाओंगी तब तक यार किचन को भी थोड़ा रैप अप कर लिया जाये चैक्छ सामान इदर उदर बिखर गया है इस किचन को क्लीन करते करते आप देखोगी कि कैसे जो सीटी है वो आ जाएगी और हमारा ये जो वेज बिरियानी पुलाओ जो है वो बन कर तैयार हो जाएगा यहाँ पे यार और ज्यादा टाइम मैं नहीं दे सकती चावल को इसलिए मैंने जैसे ह कि मदद से सीटी निकालना शुरू कर दिया क्योंकि मुझे बहुत ही जल्दी जाना है और मैं वेट कर रही हूं कि बस जल्दी से हो जाए और मेरी मुवी ना चूट जाए क्योंकि टाइगर त्री मुझे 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 देखनी है और इसके लिए मैं बिल्कुल भी लेट कि अदिया नहीं होना चाहती और सारा काम हो चुका है बस पुलाव देही के साथ खाऊंगी और डाल कर हसबंड को दे दूँगी और बाकी सब को भी दे दूँगी तो यहां पर कुछ इस तरीकी सी इसमें खुश्बू आ रही है तो दोस्तों आप इंस्टेंट वाला काम कौन सा करते हो और कौन सी रेसिपी बनाते हो कि आपकी जल्दी से फटा-फट से रेसिपी बन कर तैयार हो जाए और आपका जादा टाइम भी ना लगे अगर कोई ऐसी रेसिपी है तो यार मेरे साथ जरूर शेयर करना क्योंकि मैं अक्सर बहुत ही जादा बीजी हो जाती हूँ और खाना बनाने के लिए कुछ न कुछ तो बनाना पड़ता है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना मैं चलती हूँ आज की इस वीडियो में इतना ह बढबाई!